हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो सेशन में। तो हम लोग आज कंटिन्यू करेंगे अपने पीछे छूटे हुए लेक्चर को, ठीक है। हमने लास्ट क्लास के लेक्चर्स में क्या क्या डिस्कशन किया है, आप इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आज आगे। आज का हमारा डिस्कशन होगा High Level Language के बारे में, यानी कि हम लास्ट क्लासेस में लो लेवल लैंग्वेज को देख लिया है हमने, है ना। आज हम लोग बात करेंगे High Level Language के बारे में कि High Level Language क्या होता है। तो इसे शुरू करने के पहले मैं आपको एक बार रिवाइज करवाना चाहूँगा कि लो लेवल लैंग्वेज जो था वो बेसिकली क्या था, एक कंप्यूटर का अपना खुद का लैंग्वेज था। यूँ कह सकते हो कि वो कंप्यूटर का मदर टंग है, है ना। तो वो कंप्यूटर का मदर टंग होने के वजह से उसे कंप्यूटर इजीली अंडरस्टैंड कर पाता है, बट उसको अंडरस्टैंड करना एक नॉर्मल यूज़र के लिए काफ़ी मुश्किल था, जो कि एक ड्रॉबैक था लो लेवल लैंग्वेज का। उसी ड्रॉबैक को देखते हुए एक नए लैंग्वेज को इंट्रोड्यूस कराया गया है और वो लैंग्वेज है High Level Language. क्या होता है ये High Level Language, थोड़ा बहुत तो आप गेस कर पा रहे होंगे कि लो लेवल लैंग्वेज अगर मशीन के लिए कंफर्टेबल था तो ये High Level Language एक नॉर्मल यूज़र आपके और हमारे लिए काफ़ी कंफर्टेबल होगा। बिल्कुल आप अगर ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। तो देखें डेफिनेशन क्या कहता है इसका कि this language allow the user to write the instructions in simple language, in simple English sentences. यानी ये लैंग्वेज जो है, इस लैंग्वेज का मतलब क्या, हम किस लैंग्वेज का बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं High Level Language के बारे में। तो ये लैंग्वेज जो होगा हमारा, this language allow the user, इसके मदद से यूज़र जो है अपने इंस्ट्रक्शन को कंप्यूटर को दे सकता है इजीली। किसके मदद से? सिंपल इंग्लिश सेंटेंस के मदद से। यानी कि कोई भी नॉर्मल यूज़र इंग्लिश तो जानता होगा, अब कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा किसके मदद से, कौन से लैंग्वेज की मदद से, तो सिंपल इंग्लिश सेंटेंसेस के मदद से। वही हम अगर बात करते हैं लो लेवल लैंग्वेज का, तो वहाँ पर कोई पर्टिकुलर कोड हुआ करता था, जैसे कि बाइनरी डिजिट का इस्तेमाल किया गया था मशीन लैंग्वेज में, असेंबली लैंग्वेज में किया गया था ओपी कोड्स और निमोनिक्स का इस्तेमाल। लेकिन High Level Language थोड़ा सा कन्वीनियंसी है हमारे लिए कि ये हमें एक ऐसा मौका देता है जिसमें हम लोग यूज़ कर सकते हैं अपने नॉर्मल यूज़ किए जाने वाले इंग्लिश सेंटेंस का इंस्ट्रक्शन देने के लिए कंप्यूटर को, ठीक है। तो it also uses common English words and mathematical symbols. जो हम लोग नॉर्मल डेली लाइफ में हम लोग यूज़ करते हैं वर्ड्स का, उन इंग्लिश के वर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग इसमें, और mathematical symbols जैसे कि प्लस, जैसे कि माइनस, mathematical symbols जैसे कि इक्वल, जैसे कि multiply. These are the mathematical symbols जिसका हम लोग इस्तेमाल इजीली कर सकते हैं इस हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्रामिंग को यूज़ करते हुए। तो आप समझ सकते हो ना कि high level language comparatively low level language के एक नॉर्मल यूज़र के लिए कितना हेल्पफुल होगा। ऑब्वियस सी बात है, ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। बढ़ जाते हैं आगे कि the programming style is comparatively easier to learn. मैंने अभी आपको बताया कि पिछले वाले के कंपैरिजन में ये वाला, यानी कि लो लेवल लैंग्वेज के कंपैरिजन में हाई लेवल लैंग्वेज काफ़ी आसान है सीखना, क्योंकि नॉर्मल इंग्लिश वर्ड्स का इस्तेमाल होता है, तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी इंसान इसे सीख सकता है, है ना। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं? बेसिक है, C, C++, Java and Python. ये कुछ सबसे पॉपुलर एग्जाम्पल्स हैं हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड हमें बताएगा कि एडवांटेज क्या क्या होते हैं हाई लेवल लैंग्वेज का। तो आप तो कुछ ऐसे एडवांटेज, आप तो advantage of high level languages, तो आपको तो खुद ही पता चल रहा होगा कि इसके क्या क्या एडवांटेज हो सकते हैं, आप खुद गेस भी कर सकते हो, है ना। तो सबसे पहला एडवांटेज है it is a machine independent language. सबसे बड़ा ये आसान चीज कर दिया है इसमें कि ये मशीन के ऊपर डिपेंडेंट होता ही नहीं है, इसको मशीन से कोई लेना देना नहीं है, ये आपका इंडिपेंडेंट होता है मशीन से। The instructions can be written using English words. Obviously बात है, ये दूसरा बेनिफिट है हमारे लिए। It is easier to understand and the error detection and correction is easier. Obvious सी बात है, ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि देखो इंग्लिश में लिखा हुआ चीज़ है तो आप उसको इजीली पढ़ सकते हो, समझ सकते हो कि कहाँ पर क्या मिस्टेक हुआ है और उस मिस्टेक को आप करेक्ट भी कर सकते हो। ऑलराइट, चलो बढ़ते हैं अब आगे। तो हर एक सिक्के का दो पहलू होता है, कुछ अच्छे होते हैं तो कुछ बुराई भी होती है हर चीज़ में। तो इसमें कुछ एडवांटेजेस हैं तो कुछ इसमें लिमिटेशंस भी हैं, कुछ इसमें डिसएडवांटेजेस भी हैं। क्या है? तो it requires a translator to convert the source code यानी कि program into machine code. Obvious सी बात है, ये जो लैंग्वेज है हाई लेवल लैंग्वेज, ये किसके अंडरस्टैंड के लिए है? ये एक नॉर्मल यूजर के अंडरस्टैंड के लिए होता है। तो ऑब्वियस सी बात है कंप्यूटर इस लैंग्वेज में लिखे हुई चीज़ों को तो समझेगा नहीं, तो क्या करना पड़ेगा? अगेन इस लैंग्वेज में लिखी हुई चीज़ों को कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको किसमें? मशीन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में या फिर मशीन कोड में। यानी कि सोर्स कोड क्या हो गया? सोर्स कोड कुछ नहीं है, जो आप कोड लिखोगे या जो इंस्ट्रक्शन आप दोगे कंप्यूटर को, that is a source code या simply the program is known as source code. तो उस सोर्स कोड जो कि हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ है उसे कन्वर्ट करना होगा मशीन लेवल लैंग्वेज में या मशीन कोड में, ताकि मशीन उसे अंडरस्टैंड करके एग्जीक्यूट कर सके। ऑलराइट, ये पहला समस्या आता है इसमें। दूसरा इसमें समस्या और है ही नहीं, क्योंकि पहला ही इंपॉर्टेंट है, ये कन्वर्ट करना का सबसे बड़ा इसमें दिक्कत है।
बढ़ जाते हैं अगला नोट की तरफ। क्या इंपॉर्टेंट नोट देखने के लिए मिलेगा, देखो। Since machine can not understand the high level language, obvious सी बात है मशीन तो समझता नहीं है, hence we need to convert the instruction into machine language। तो इसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा मशीन लैंग्वेज में। तो ये काम को करने के लिए हमारे पास कुछ ट्रांसलेटर होने चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। इसीलिए लिखा हुआ देखो, to do this process we have some translators known as compilers and interpreters। तो हमारे पास इनबिल्ड फीचर है, हमारे कंप्यूटर में ही इनबिल्ड कुछ फैसिलिटीज दिए हुए हैं जिसके मदद से आप इजीली जो कंप्यूटर है इस हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट कर लेता है मशीन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में। ठीक है, अब मशीन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के बाद ऑब्वियस की बात है कंप्यूटर के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा इस चीज़ को समझना, जो लिखी हुई चीज़ें हैं उनको समझना उनके लिए आसान हो जाएगा। तो इसको करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल पार्ट होता है, रिस्पॉन्सिबल सॉफ्टवेयर होते हैं कंप्यूटर में इंस्टॉल पहले से, वो होते हैं कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर्स। क्या होता है ये कंपाइलर और क्या होता है इंटरप्रेटर, चलो देख लेते हैं। कंपाइलर सबसे पहला, a software that accept the whole program written in high level language and converts it into its equivalent program in machine level language or binary code is known as compiler. Obvious सी बात है कि एक सॉफ्टवेयर जो कि एक्सेप्ट करता है पूरे प्रोग्राम को, यानी कि ये पूरे प्रोग्राम को एक बार में रीड करता है। कंपाइलर जो होता है वो पूरे प्रोग्राम को रीड करता है एक बार में और उसके बाद उसे कन्वर्ट कर देता है, उस हाई लेवल लैंग्वेज में लिखी हुई पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट कर देता है मशीन लेवल लैंग्वेज में, या यूं कहो बाइनरी लैंग्वेज में या बाइनरी कोड में, यानी कि जीरोस और वंस के कॉम्बिनेशंस में सारे हाई लेवल लैंग्वेज में लिखी हुई डेटा को कन्वर्ट कर देता है। और इसी सॉफ्टवेयर को हम कहते हैं कंपाइलर। ऑलराइट, बढ़ते हैं देखो नेक्स्ट कि the program which the compiler uses for conversion is known as source code. तो जिस प्रोग्राम या फिर जिस लिखी हुई चीज़ों को वो कन्वर्ट करता है मशीन कोड में, उन लिखी हुई कोड्स को या उन लिखे हुए प्रोग्राम को हम लोग कहते हैं सोर्स कोड। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो नेक्स्ट हमारा है पॉइंट्स टू रिमेंबर। पहला point, A compiler is designed exclusively to convert a program written in a specific high-level language. Compiler का डिजाइनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट समझना। कंपाइलर का जो डिजाइन होता है वो एकदम एक पर्टिकुलर किसी प्रोग्राम को कन्वर्ट करने के लिए डिजाइन किया हुआ रहता है। ऑलराइट, यानी कि अगर मान लो मेरे पास हाई लेवल लैंग्वेज में कोई प्रोग्राम लिखा हुआ है तो उसको कन्वर्ट करने के लिए एक अलग कंपाइलर होगा। तो हाई लेवल लैंग्वेज मेरे पास बहुत सारे हैं, जावा है, सी है, C++ है, है, तो ऑब्वियसली पाइथन है, तो इतने सारे हाई लेवल लैंग्वेज है। तो अलग अलग हाई लेवल लैंग्वेजेस में लिखी हुई जो प्रोग्राम होंगे उनको कन्वर्ट करने के लिए मशीन कोड में वो अलग अलग ट्रांसलेटर का यूज़ करेगा, यानी अलग अलग कंपाइलर का यूज़ करेगा। जावा अपना खुद का अलग कंपाइलर का यूज़ करेगा, जो आपका पाइथन है वो अलग कंपाइलर का यूज़ करेगा। यानी कि अलग अलग हाई लेवल लैंग्वेज में लिखी हुई जो कोड्स होंगे, प्रोग्राम्स होंगे, उनको कन्वर्ट करने के लिए, उन्हें ट्रांसलेट करने के लिए डेडिकेटेड कंपाइलर डिज़ाइन किया जाता है, है ना। इससे एक प्रॉब्लम आता है, देखो क्या है। This means that each high level language would require specific compiler for conversion. Obvious सी बात है, अगर हमारे पास पांच अलग अलग तरह के हाई लेवल लैंग्वेज प्रेजेंट हैं तो उन पांचों अलग अलग हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए कोड को कन्वर्ट करने के लिए अलग अलग कंपाइलर का रिक्वायरमेंट होगा, क्योंकि ये कंपाइलर्स किसी पर्टिकुलर हाई लेवल लैंग्वेज के लिए डेडिकेटेड होते हैं। For example, a Fortran compiler is capable of translating only a Fortran program. वैसे ही जावा का जो कंपाइलर होगा वो जावा के लिखे हुए कोड्स को ही मशीन लैंग्वेज में या मशीन कोड में कन्वर्ट करने में कैपेबल होगा। Alright, a computer system may have more than one compiler or for more than one high level language. एक कंप्यूटर में एक से ज़्यादा कंपाइलर हो सकते हैं अगर उस कंप्यूटर में एक से ज़्यादा हाई लेवल लैंग्वेज प्रेजेंट है तो। ठीक है, बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड में, और हमारा नेक्स्ट स्लाइड है interpreter. What is interpreter? The software which converts the instruction written in high level language into machine language line by line or statement by statement is known as the interpreter. थोड़ा डिफरेंट है कंपाइलर कंपैरिजन में। कंपाइलर में भी यही काम होता है सेम, यानी कि कंपाइलर में भी इंटरप्रेटर की तरह ही मशीन लैंग्वेज में ही कन्वर्ट किया जाता है हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए कोड को। लेकिन कंपाइलर में क्या होता है, पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट कर दिया जाता है मशीन लेवल लैंग्वेज में, यानी कि मशीन कोड में। लेकिन इंटरप्रेटर में क्या होता है, ये एक एक लाइन ऑफ कोड को एक्सेप्ट करता है और उसे कन्वर्ट करता है मशीन कोड में। यानी कि अगर मेरे पास एक बड़ा सा प्रोग्राम है तो उसमें से हर एक लाइन को बारी बारी से एक्सेप्ट करेगा और उसे बारी बारी से कन्वर्ट करेगा या ट्रांसलेट करेगा मशीन कोड में। तो आप एक बात समझ सकते हो कि ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग होगा, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि वहाँ पर जहाँ हमारे पास एक ऐसा सॉफ्टवेयर है कंपाइलर जो कि एक पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट करने में कैपेबल है, वहीं अगर इंटरप्रेटर की बात करें तो ये लाइन बाय लाइन को कन्वर्ट करने में कैपेबल है, तो ऑब्वियस सी बात है इंटरप्रेटर में टाइम ज़्यादा लगने वाला है। एनीवेज, देखते हैं अब आगे कि if the error is found on any line the execution stops there till it is corrected. यानी कि इसमें एक प्रॉब्लम और भी है कि अगर आपका कोई भी एक नंबर एक लाइन में कोई भी एक जगह पर आपका एरर मिल गया, यानी कि कोई मिस्टेक मिल गया है, तो वो मिस्टेक जब तक करेक्ट नहीं होगा तब तक आपके नेक्स्ट लाइन में कंट्रोल नहीं जाएगा, यानी कि तब तक आपको नेक्स्ट लाइन ट्रांसलेट नहीं होगा जब तक आपका पहला वाला लाइन में हुआ मिस्टेक करेक्ट नहीं होता है। ऑलराइट, नोट क्या है? Compilers and interpreters are basically system softwares which are also known as language processors. ये बेसिकली एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, यानी कि ये सिस्टम यानी कंप्यूटर में इनबिल्ट सॉफ्टवेयर होते हैं जिसे हम लोग कहते हैं लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड हमें क्या बताने वाला है देखें। नेक्स्ट स्लाइड हमारे पास है कि types of high level languages. हमारे पास ऑब्वियस सी बात है, हमने एग्जाम्पल में भी देखा कि बहुत तरह के हाई लेवल लैंग्वेज होते हैं, तो देख लेते हैं कौन कौन से हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज प्रेजेंट है। तो high level languages are broadly classified into three categories. तीन पार्ट में कैटेगराइज किया गया है इसे। देखें, सबसे पहला हमारे पास है स्ट्रक्चर ओरिएंटेड लैंग्वेज, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो अपने स्लाइड में, structure oriented language. The second one is the procedure oriented language and the third one is object oriented language. Basically हम लोग स्टडी अपने इस पूरे सेशन में स्टडी करेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के बारे में ही, लेकिन थोड़ा सा हम देख लेंगे प्रोसीड्योर ओरिएंटेड लैंग्वेज क्या होता है, लेकिन स्ट्रक्चर ओरिएंटेड लैंग्वेज के बारे में हम लोग डिस्कशन नहीं करने वाले हैं। बस आपके नॉलेज के लिए मैंने बता दिया कि हाई लेवल लैंग्वेज बेसिकली तीन कैटेगरीज में कैटेगराइज्ड होते हैं। ऑलराइट, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड में। तो प्रोसीड्योर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिसके बारे में हमने अभी आपको बताया वो क्या होता है और इसमें क्या क्या ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं या इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो हम लोग जानेंगे। तो इन फैक्ट्स के बारे में, उन डेफिनेशंस के बारे में हम डेफिनेटली जानेंगे, लेकिन उसे हम लोग जानेंगे अगले वीडियो में। बिल्कुल अगला वीडियो हमारा होगा प्रोसीड्योर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में। ऑलराइट, तो उम्मीद करूंगा मैं आज का वीडियो सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और आप बहुत सारी नई चीज़ों को और बहुत सारे पुराने चीज़ों को रिकॉल कर पाने में कैपेबल हो। और आपको अगर लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है तो ये हेल्पफुलनेस आप बरकरार रखिए और बाकी दोस्तों के साथ भी इन वीडियोस को शेयर करिए। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लेकिन साथ ही साथ नोटिफिकेशन जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस जरूर करिएगा, क्योंकि इसके फ़ायदे बहुत हैं। जैसे ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा और आप इन वीडियोस को मिस नहीं करोगे। ऑलराइट, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइए कि आपको अगर कोई डाउट है तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.